Sidharth malhotra की आखिरी हिट शेरशाह थी, जहां उन्होंने कारगिल युद्ध के सैनिक कप्तान विक्रम बत्रा की भूमिका निभाई थी। भले ही फिल्म सीधे OTT platform Amazon Prime Video पर रिलीज हुई थी, लेकिन यह बेहद लोकप्रिय हुई और अभिनेता के लिए आलोचनात्मक प्रशंसा लेकर आई। हालांकि उनकी आखिरी film Thank God box office पर बुरी तरह फ्लॉप रही। अभिनेता नेटफ्लिक्स के mission majnu के साथ एक और देशभक्ति नाटक में वापस आ गया है। 1970 के दशक में सेट की गई वास्तविक घटनाओं के आधार पर यह Sidharth malhotra को एक रॉ एजेंट के रूप में दिखाता है, जिन्होंने उस समय राजनीतिक उथल-पुथल के दौरान भारत के एक मिशन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। फिल्म में Sidharth malhotra, rashmika mandanna, कुमुद मिश्रा, अर्जन बाजवा, शारिब हाशमी और जाकिर हुसैन जैसे कलाकार हैं। जबकि कई लोग Sidharth malhotra को एक और एक्शन थ्रिलर फिल्म में देखने के लिए उत्साहित हैं, जो शेरशाह जैसे देशभक्त का किरदार निभा रहे हैं, अन्य लोग टीजर के प्रति उतने अनुकूल नहीं थे। नेटिजन्स ने बताया कि कैसे फिल्म की अवधारणा और टीजर सलमान खान की स्पाई थ्रिलर एक था टाइगर से काफी मिलते-जुलते थे। कई लोगों ने mission majnu की कहानी की तुलना जॉन अब्राहम की रोमियो अकबर वाल्टर रॉ से भी की। दिलचस्प बात यह है कि सलमान और जॉन की दोनों फिल्में वास्तविक जीवन के भारतीय जासूस और रॉ एजेंट रविंद्र कौशिक पर आधारित बताई जाती हैं, जिन्हें ब्लैक टाइगर के नाम से भी जाना जाता है। इसलिए बहुत सारे लोगों ने महसूस किया कि mission majnu की कहानी और विशेष रूप से Sidharth malhotra का चरित्र रविंद्र कौशिक से प्रेरित है। पीपिंग मून की एक एक्सक्लूसिव रिपोर्ट से यह भी पता चला है कि यह वास्तव में सच था।